ईगेस विल्कम बैक टो माज चैनल कैसे आप लोग करने वाली हूं वाई और द्भाली करने गाँ वाली हूं बाय। नहीं सब्सक्कित छाहिए और नाप टू वाई नहीं करने चाहिए कि कैसे हैं ये टौप परॉड़क्त का मिक्स रिव्यू। ये top 5 product तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें बट उतसे पहले make sure जरूर कल लें कि आपने वीडियो को like कर दिया है चैनल पर पहली बार आए हैं तो please subscribe जरूर करिएगा subscribe के साथ साथ bell icon को भी hit कल लें जिससे आपको मेरे वीडियो के notification टाइम से मिल जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बाते क्लियर करना चाहूंगी buy or not to buy के I think 3 वीडियो 3 एपिसोड मैं already आप लोगों के साथ share कर चुकी हूँ तो अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो उनके लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएंगे point 2 आज के वीडियो में मैं जो review आप लोगों के साथ share करने वाली हूँ वो totally मेरे experience पे depend करते हैं कि मुझे कौन सा product कैसा और अगर इनमें से कोई साभी product आपको नहीं पसंद है या आपको बहुत आलब पसंद है तो please mind मत करिएगा क्योंकि हर product के साथ experience जो होता है वो सबका अलग-अलग होता है और point number 3 अगर इनमें से कोई साभी product आप buy करना चाते हैं तो आप इने offline भी buy कर सकते हैं और online भी buy कर सकते हैं तो I think मैंने सारी बाते clear कर दी है वो start करते हैं हमारे video को और एक एक करके मैं सारे product के review आप लोगों के साथ share करूँगी तो सबसे पहला product है Pons की यह moisturizing cream एक्शली यह cream पूरी finish हो चुकी है और empties में यह जा चुकी है बट मैंने सोचा कि पहले empties में डालने से पहले मैं इसका review आप लोगों के साथ share कर देती हूँ तो इसका जो price है वो I think erase हो चुका है बट इसका price 90 मतलब under 100 rupees है बट मुझे इसका exact price नहीं याद है यह एक cold cream है जो कि winter के लिए perfect है वैसे इस time भी आप इसे easily use कर सकते हैं क्योंकि इस time भी weather जो है वो बहुँ जादा अजीब है अगर आपकी skin oily है तो यह cream आपके लिए नहीं ह है लेकिन अगर आपकी skin dry है या combination है या normal है तो आप इस cream को easily use कर सती है जहां तक रही बात मॉस्टराइजेशन की तो जैसा यह क्लेम करता है कि यह मॉस्टराइजिंग कोल्ड क्रीम है यह उसी के according का मॉस्टराइजेशन आपकी skin को देती है और उसे अच्छे से हाइडरेट करके रहती है लेकिन oily या greasy चिपचिपा ऐसा कुछ भी नहीं बनाता है अगर मैं final body की बात करूं कि यह product यह है यह ना है तो definitely यह product यह है आपको try जरूर करना चाहिए I know आप में से बहुत सारे लोग औरेडी से try कर सुके होंगे क्योंकि winter के लिए यह almost सभी की पसंद होती है क्योंकि winter में हमारी skin जो है बहुत ज्यादा dry हो जाती है तो winter के लिए perfect है all skin type वाले use कर सकते हैं लेकिन जहां तक रही बात summer में तो oily skin वाले नहीं use कर सकते हैं बाकि तो सभी लोग use कर सकते हैं अब बारी आती है हमारे next product की तो next product है बायो टीक से और यह है इनका बायो winter cherry rejuvenating body नरिसर या body lotion और इसका जो price है वो है 120 रुपीज जिसमें आपको 120 ml की product quantity मिलती है अगर मैं इस body lotion की बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि यह oily skin को ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि यह liquid form में है और इसका जो moisturization का level है वो काफी अच्छा है मेरे कहने का यह मतलब है कि यह बहुत ज़्यादा hydration नहीं provide कराता है लेकिन अगर आपकी oily skin है तो आपको यह body lotion पसंद आएगा एक बात का धि समझ भी नहीं आए लेकिन अभी मैं इसे use कर रही हूँ तो अभी मुझे यह product पसंद आ रहा है कि हाँ मतलब skin को यह dry नहीं होने देता है और same time यह skin को oily चिपचिपा भी नहीं होने देता है तो इस season के लिए यह perfect है लेकिन फिर भी dry skin वालों के लिए नहीं सिर्फ oily और normal skin के रहते हैं अगर रही हैं अगर मैं final word की बात करूँ कि यह product यह na है तो डिपेंड करता है आपकी skin type पे अगर आपके skin type तो आपको यह product या लगेगा लेकिन अगर आपकी skin type combination है या dry है तो आपको यह product ना लगेगा और buy करने की अगर मैं बात करूँ तो आप अपने skin के according decision ले सकती है कि आपको यह product buy करना है या फिल नहीं अब बारी आती है हमारे next product की तो हमारा next product है Pantene से और इनका advance hair fall solution hair fall control conditioner जिसका price है 180 rupees और इसमें आपको जो product quantity मिलती है वो है 180 ml की अब आप में से बहुत सारे लोगों को यह जानना होगा कि यह conditioner कैसा काम करता है क्योंकि यह claim करता है कि यह anti hair fall है या hair fall को control करता है सबसे पहला point यह hair fall के लिए कुछ भी नहीं करता है तो उस point को आप एक side में ही रखिएगा उसे हम इसमें count ही नहीं करेंगे क्योंकि मैंने देख लिया है कि ये hair fall के लिए कुछ भी नहीं करता है इसलिए हमें उसके बारे में बिल्कुल भी बात नहीं करनी है कि ये hair fall के बारे में कोई काम करता है या hair fall के लिए या नहीं अब बारी आती है कि अगर ये conditioner है तो ये live-in conditioner है या फिर washable है तो यह washable conditioner है इसे आपको अपने विट बालों में apply करना है तीन से चार मिनट या maximum पांच मिनट तक रखना है उसके बाद आपको अपने hair को wash कर लेना है बस आपके बाल जो है वो soft और smooth silky feel होंगे अगर मैं soft smooth या silkiness की बात करूँ तो उसके लिए ये बहुत अच्छा काम करता है काफी अच्छे से आपके बालों को manageable बना के रखता है और silky और smooth feel होते हैं लेकिए hair fall के लिए और अगर आपकी scalp जो है वो oily है बहुत साल लोगों की scalp जो होती है वो oily होती है जिसमें मैं भी हूँ तो आपको ये conditioner में भी उतना पसंद ना है क्योंकि अगर आपकी scalp oily है तो ये थोड़ा सा मतलब आज नहीं आज आपने इसे apply किया है तो आज नहीं लेकिन कल ये आपकी scalp को आपके बालों को थोड़ा सा oily बना देता है यहाँ पर मैं एक बात ज़रू शियर करूंगी कि ये मेरा personal experience है तो प्लीज इसे ध्यान से सुनिएगा तो अगर आपके बाल जो है वो बहुत ज़्यादा dry है, damaged है, unmanageable रहते हैं, आपको dandruff की problem है तो आपको ये conditioner बहुत पसंदाएगा लेकिन अगर आपके बाल मेरी तरह straight है या बहुत ज़्यादा उलसते नहीं है और scalp oily है तो आपको ये product में भी उत्रना ना पसंदाएगा अब बारी आती है कि ये product या है या ना है तो again ये डिपेंड करता है आपकी hair type पे जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया अगर आपकी hair scalp hair type dry है unmanageable है बहुत ज़्यादा आपको dandruff की problem होती है तो आपको ये पसंदाएगा लेकिन same time पे अगर आपकी scalp जो है वो oily है तो आपको ये 50-50 आप ये समझ लीजे कि हाँ आप इसे अगर सिर्फ बालों पे apply करती है तो आपके लिए अच्छा काम करेगा लेकिन अगर ये आपकी scalp तक पहुंचा तो ये आपकी scalp को second day ही oily बना देगा तो final decision आपका है कि आपको ये product buy करना है sorry या फिर नहीं अब बारियाती है हमारे next product की तो next product है वीको की turmeric cream जो की बहुत ही ज़्यादा famous है ये cream आपको पता ही और जाना तक रही बात मेरी तो मैंने स्क्रीम को पहले नहीं यूज किया था मैंने जब इसे buy किया तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैंने स्क्रीम को पहले यूज नहीं किया है ये मेरी first time है इसका प्राइज है 125 रुपीज और इसमें आपको जो product quantity मिलती है किया गया है इसमें paraben है या नहीं तो उसके बारे में मैं कुछ भी नहीं शेयर कर सकती हूँ लेकिन जहां तक रही बात इस वीको क्रीम की बहुत सारे लोगों को ये क्रीम जो है वह बहुत बेनिफीशियल होती है जिनकी skin type को ये सूट करती है same time पे अगर आपकी skin के लिए ये suitable नहीं है तो आपको ये cream नहीं बसंदाएगी यहां पर मैं मेरी बात करूँ मेरी skin type जो है वो oily है especially summer time में extremely oily हो जाती है तो मुझे ये cream बहुत जादा अची लगती है क्योंकि थोड़ी सी आप इस cream को apply कर लें तो face जो है वो थोड़ी सा brightening हो जाता है उस पर brightening effect आ जाते और same time पे बहुत सारे लोगों को ये भी problem है कि अरे ये बहुत ही घटिया cream है तो देखिए final decision तो आप ही का है अगर आपको नहीं पसंद है तो आप मत buy करिए और आपको पसंद है तो आप इसे buy करिए लेकिन बाई आती है कि ये product या है या ना है definitely मेरे लिए तो ये product या है क क्योंकि मेरे लिए ये cream अच्छा काम करती है मेरे skin के लिए suitable है I know कि coverage बहुत जादा अच्छी नहीं है मतलब बहुत full coverage नहीं है लेकिन मुझे इतने full coverage की जरूरत ही नहीं है जितना coverage ये cream देती है मेरे लिए उतना enough है तो मुझे ये cream पसल रहे है मतलब honest opinion मैं अपना share कर रह की जो की है weseline से और ये है weseline का cocoa glow moisturizing cream for soft and glowing skin और इसका price 160 रुपीज जिसमें आपको 150 ml की product quantity मिलती है अगर मैं इस cream की बात करूँ तो ये cream all skin type के लिए suitable है आपकी skin कोईसी भी हो आप इस cream को easily use कर सकते है जहां तक रही बात season की तो आप इसे summer में भी use कर सकते है और winter में भी use कर स कर सकते हैं ये एक और purple cream है मतलब की आप इसे face के लिए यूज कर सकते हैं और body के लिए भी use कर सकते हैं तो मैंने cream का सारा description आप लोग के साब share कर दिया बारी आती है skin type की या इस cream के texture की जो texture है वो कुछ ऐसा है आप देख सकते हैं काफी अच्छा है smell बहुत अच्छी है point number one आपकी skin चाहे oily हो या फिर dry हो एक बात का दिहान रहुरूरत रखिएगा कि quantity को आप अपनी requirement के according यूज करिएगा जैसे dry skin है तो आपको ज्यादा quantity की ज़रूरत पड़ेगी और oily skin है तो आपको कम quantity की ज़रूरत पड़ेगी जहां तक रही बात oily skin की तो आप इसे summer में य कर सकती है अब बारी आती है फाइनल वर्ड की कि कि यह क्रीम या है या ना है उससे पहले मैं एक पॉइंट जरूर शेयर करना जाहूंगी आपने अगर यूज किया होगा तो बेभी आपने नोटिस किया हो कि यह क्रीम थोड़ी सी sticky है स्टिकी से मेरा संस यह है कि जब भी मैं इसे अपनी बॉड़ी पे या अपने फेस पे अपलाई करती हूं तो मेरे हाथ जो है यह फिंगर जो है यह तोड़े से sticky फील होते है मुझे मुझे तोड़े सा weird लगता है जो कि मतलब जैसे कुछ sweet हमारे हाथों में लग जाता है त सेम प्रोड़म मुझे हुई second time भी मैंने फिर मैंने again again इसे use किया और मतलब realize कि इसी क्रीम की वज़े से हो रहा है या मैं कोई और प्रोड़क्ट टच करती हूं उसकी वज़े से बट मेरा अंदाजा बिल्कुल सही था यह इसी क्रीम की वज़े से हो रहा था तो मुझे क्य क्या करती हूं मैं कि मैं इसे apply करने के पाद hand wash कर देती हूं मतलब especially यह palm जो है थेली इसे wash कर देती हूं तो इससे होता यह है कि वो जो stickiness की problem होती है वो चली जाती है तो इस बात का ध्यान आपको जरूर रखना है कि side stickiness आपको भी feel हो सकती है आप बारी आती है कि यह product यह ह product पर कैसा लगता है इस minus point का ध्यान जरूर रखिएगा कि यह हतेली पर थोड़ी सी sticky feel होती है लेकिन सेम टाइम पर यह काम काफी अच्छा करती है काफी अच्छे से mosturizing effect जो है वो आपकी skin को मिलता है तो आप देख सकते हैं कि आपको buy करना है या फिर आपको buy नहीं करना है क्योंकि मैंने product के बारे में plus भी आप लोगों के साथ share कर दिया और minus भी मैंने आप लोगों के साथ share कर दिया तो यह था मेरा आज का वीडियो I hope यह वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा हो आपको यह वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छा वीडियो मिस ना करें मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए be happy and take care बाई